नमस्कार साथियों, स्वागत करते हैं आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज के इस वीडियो में हमारा जो टॉपिक चल रहा था MP GK से रिलेटेड, जो था मध्य प्रदेश में कृषि एवं पशुपालन, तो उससे संबंधित यह हमारा पार्ट थ्री है। इसके पहले अगर आप आपने पार्ट वन और पार्ट टू नहीं देखा हो तो उन्हें भी जरूर देख लीजिएगा, क्योंकि उनमें इन इसी टॉपिक से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन जो है आपके डिस्कस किए गए हैं। तो इस वीडियो को भी लास्ट तक जरूर देखिएगा और उन वीडियो को नहीं देखा हो तो उन्हें भी जाकर जो है आप जरूर देखिएगा, ताकि आप जो आप जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उसकी तैयारी में आपको और मजबूती हमारे द्वारा जो है प्रदान की जा सके। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस वीडियो की। और सबसे पहले पहला क्वेश्चन जो कि आपको आपकी स्क्रीन पर दिख रहा होगा, इसको यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं। तो पहला क्वेश्चन यहाँ पर हमारा है कि मध्य प्रदेश में गेहूं का सर्वाधिक उत्पादन किस क्षेत्र में होता है। चार ऑप्शन है मालवा, बुंदेलखंड, बघेलखंड या मैकाल क्षेत्र। तो इसका आपका जो राइट आंसर बनता है वो बनता है ऑप्शन ए, मालवा वाला जो इलाका है यहाँ पर गेहूं का सर्वाधिक उत्पादन जो है आपका मध्य प्रदेश में होता है। तो ऑप्शन ए जो है हमारा यहाँ पर राइट आंसर बनता है। मध्य प्रदेश में गेहूं का सर्वाधिक उत्पादन मालवा क्षेत्र में होता है। अधिक गेहूं उत्पादन के कारण ही मालवा को जो है गेहूं का भंडार उपनाम से भी जो है आपका जाना जाता है। तो सर्वाधिक गेहूं उत्पादन मध्य प्रदेश के किस भौगोलिक क्षेत्र में आपका होता है, तो मालवा के पठार में आपका होता है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देख लीजिए कि मध्य प्रदेश के अफीम उत्पादक जिले आपके कौन से हैं। चार ऑप्शन है मंदसौर और नीमच, खंडवा, बुरहानपुर, भिंड, मुरैना, सतना या रीवा। तो इसका आपका जो राइट आंसर बनता है वो बनता है मंदसौर और नीमच मध्य प्रदेश के वह जिले हैं जो कि अफीम उत्पादन के लिए आपके जाने जाते हैं। तो देख लेते हैं इनसे जुड़ी जानकारी। तो मध्य प्रदेश का जो मंदसौर जिला है मुख्यतः अफीम उत्पादक जिला है। साथ ही नीमच तथा रतलाम में भी अफीम की जो है फसल आपकी उगाई जाती है, लेकिन जो सर्वाधिक फसल है अफीम की वह कहाँ पर उगाई जाती है, तो मंदसौर में आपकी उगाई जाती है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कि मध्य प्रदेश में चने का प्रमुख उत्पादक क्षेत्र कौन सा है। चार ऑप्शन है बीना, होशंगाबाद, रायसेन या भोपाल। तो इसका आपका जो राइट आंसर बनता है बनता है ऑप्शन बी, होशंगाबाद जो है आपका चने का प्रमुख उत्पादक क्षेत्र है। तो ऑप्शन बी जो है हमारा यहाँ पर राइट आंसर बनता है। मध्य प्रदेश चना उत्पादन में जो है आपका पूरे देश भर में प्रथम स्थान रखता है और प्रदेश का होशंगाबाद क्षेत्र प्रमुख चना उत्पादक क्षेत्र है। तो यहाँ से भी क्वेश्चन हमको देखने को मिल सकता है। अगला क्वेश्चन है देश में जैविक खेती को प्रोत्साहित करने वाला पहला राज्य कौन सा है, तो यह है आपका मध्य प्रदेश है। तो मध्य प्रदेश देश में जैविक खेती को प्रोत्साहित करने वाला देश का पहला राज्य है। वहीं अगर आपसे पूछ लिया जाए कि पूर्णतः पूर्णतः जैविक खेती करने वाला देश का पहला राज्य कौन सा है, तो वह है आपका सिक्किम। सिक्किम जो है देश का पहला वह राज्य है जो कि पूर्णतः जैविक खेती करने वाला राज्य बन गया है। वहीं अगर आपसे पूछ लिया जाए कि केंद्र उसके उस केंद्र शासित प्रदेश का नाम बताइए जो कि पूरी तरीके से जैविक खेती करने के लिए हाल ही में आपका न्यूज़ में आया था, तो उसका नाम था लक्षद्वीप। तो इन दोनों के नाम याद रखने हैं, लक्षद्वीप भारत का वह केंद्र शासित प्रदेश है जो कि पूर्णतः जैविक कृषि आपकी करता है। उसी प्रकार सिक्किम भारत का पहला राज्य है जो कि पूरी तरीके से जो है आपका जैविक कृषि करता है। तो इन दोनों के नाम हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट बनते हैं। देखिए, जैविक खेती क्या होती है तो उर्वर उर्वरता को बनाए रखना तथा पर्यावरण संतुलन को बनाए रखने के लिए जो के लिए आज की जो है महत्व आवश्यकता है। यानी कि इसमें जो है आपके रसायन का उपयोग नहीं किया जाता, जो जैविक खाद है जो कि पशुओं के गोबर से आपका तैयार होता है उसी का जो है इसमें प्रयोग किया जाता है। तो इस प्रकार जो प्रोत्साहित किया जा रहा है मध्य प्रदेश के द्वारा या मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा एक सराहनीय कदम पूरे देश भर में जानने जो है जान पड़ता है। देखिए, देखते हैं यहाँ पर हमारा अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है कि मध्य प्रदेश के किस जिले में गेहूं का अधिकतम उत्पादन होता है? चार ऑप्शन है विदिशा, होशंगाबाद, मंडला या उज्जैन। तो इसका आपका जो राइट आंसर बनता है वो बनता है मध्य प्रदेश के होशंगाबाद जिले में गेहूं का जो है आपका अधिकतम उत्पादन होता है। तो होशंगाबाद जिला शीर्ष पर है, अर्थात होशंगाबाद जिला मध्य प्रदेश का सबसे अधिक गेहूं उत्पादक जिला है। साथ ही प्रति हेक्टेयर गेहूं उत्पादन के मामले में होशंगाबाद जिला आपका प्रथम स्थान पर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पर कि भारत में मध्य प्रदेश किसका सबसे बड़ा उत्पादक है। चार ऑप्शन है चना, जूट, चीनी या चाय। तो देखिए जूट में आ नहीं सकता, चीनी में नहीं आ सकता, चाय में भी नहीं आ सकता, बता बच, बचता है यहाँ पर आपका चना। तो ऑप्शन ए जो है हमारा यहाँ पर राइट आंसर बनेगा कि मध्य प्रदेश चना उत्पादन में जो है पूरे देश भर में आपका प्रथम स्थान रखता है या सबसे बड़ा उत्पादक है। देखते हैं यहाँ पर हमारा अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है शहद शहद उत्पादन के लिए मध्य प्रदेश का कौन सा जिला प्रसिद्ध है? चार ऑप्शन है दतिया, भोपाल, सतना या मुरैना। तो इसका आपका जो राइट आंसर बनता है बनता है ऑप्शन डी, मुरैना जो जिला है मध्य प्रदेश का वह जिला है जो कि शहद उत्पादन के लिए आपका जाना जाता है। तो ऑप्शन डी जो है हमारा यहाँ पर राइट आंसर बनता है। अगला क्वेश्चन देखने से पहले इससे जुड़ी जानकारी यहाँ पर देख सकते हैं कि मध्य प्रदेश का, का मुरैना जिला शहद उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है। मुरैना के शहद, गुलाब जल, गुड़ सहित अन्य जैविक उत्पादों ने अंतर्राष्ट्रीय कृषि उद्यानिकी एक्सपो 2016 में जो है आपका प्रथम पुरस्कार भी जो है प्राप्त किया था। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन कि मध्य प्रदेश में जीआई टैग पाने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा चावल विचाराधीन है? चार ऑप्शन है चंपा, कामिनी, बासमती या सोना मसूरी। तो इसका आपका जो राइट आंसर बनता है बनता है बासमती जो चावल है ये आपका विचाराधीन है जीआई टैग पाने के लिए। देख लीजिए इससे जुड़ी जानकारी, जीआई टैग किसी सांस्कृतिक उत्पाद या कृषि उत्पाद को आपका दिया जाता है। 5 फरवरी 2016 को बौद्धिक संपदा अपीलीय बोर्ड ने चेन्नई स्थित भौगोलिक उपदर्शन रजिस्ट्री को बासमती चावल को जीआई टैग प्रदान किए जाने का निर्देश दिया है। भौतिक संपदा अपीलीय बोर्ड द्वारा मध्य प्रदेश, ओडिशा एवं राजस्थान जैसे राज्यों में बासमती की खेती के क्षेत्रों में शामिल करने पर विचार करने का भी निर्देश जो है आपका दिया गया है। तो यह मामला अभी भी जो है आपका विचाराधीन है। अगला क्वेश्चन है मध्य प्रदेश में मंडी बोर्ड के जो है आपके कितने क्षेत्रीय कार्यालय है? तो इसका आपका जो राइट आंसर बनता है बनता है मध्य प्रदेश में मंडी बोर्ड के जो है आपके सात क्षेत्रीय कार्यालय है। मध्य प्रदेश में मंडी बोर्ड के सात क्षेत्रीय कार्यालय है। राष्ट्रीय कृषि आयोग की सिफारिश के अनुसार मध्य प्रदेश राज्य कृषि विपणन बोर्ड, मंडी बोर्ड जो है आपका उन्नीस सौ तिहत्तर में अस्तित्व में आया था। तो राज्य कृषि विपणन बोर्ड जो है आपका कब अस्तित्व में आया? तो 1973 में ये आपका अस्तित्व में आया। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि मध्य प्रदेश सरकार ने मध्य प्रदेश कृषि लागत और विपणन आयोग का गठन आपका कब किया था? चार ऑप्शन है 2016, 2017, 2014 या 2015 पंद्रह। तो इसका आपका जो राइट आंसर बनता है बनता है जून 2017 में मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा मध्य प्रदेश कृषि लागत और कृषि विपणन आयोग का जो है आपका गठन किया गया है। तो इसका आपका जो राइट आंसर बनता है बनता है ऑप्शन बी 2017। देखते हैं अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी मध्य प्रदेश की एक बहुप्रसिद्ध मुर्गी नस्ल है? तो यह है आपकी कड़कनाथ। कड़कनाथ मध्य प्रदेश की एक बहुप्रसिद्ध मुर्गी नस्ल है जो कि मुख्य रूप से आपकी अलीराजपुर अलीराजपुर और झाबुआ जिले में जो है आपकी पाई जाती है। झाबुआ जिले और अलीराजपुर में जो है आपकी मुख्यतः पाई जाती है और 2018 में 2018 में इसको आपका जीआई टैग भी जो है प्रदान कर दिया गया है। तो यहाँ से क्वेश्चन हमारे लिए इंपॉर्टेंट बनता है। देखिए कड़क कड़कनाथ या काली मासी पूर्वी मध्य प्रदेश के झाबुआ धार जिलों में मुर्गी की एक स्थानीय नस्ल है जहां इसे काली मासी के नाम से जाना जाता है। यह जो है आपकी काले रंग की होती है, इसमें उच्च प्रोटीन और बहुत कम वसा और कोलेस्ट्रॉल के स्तर के कारण यह उच्च मांग में है और यह एक दुर्लभ मुर्गे की प्रजाति है। हाल ही में देखिए कुछ महीनों पहले आ, आपने सुना होगा, न्यूज़ में पढ़ा होगा कि जो बीसीसीआई था, जो कि भारत का सर्वोच्च क्रिकेट बोर्ड है, उसके द्वारा जो भारतीय क्रिकेट खिलाड़ी थे उनको जो है कड़कनाथ मुर्गा जो है आपके खाने में लाने की जो है सिफारिश या सुझाव जो है बीसीसीआई के द्वारा उन खिलाड़ियों को भी दिया गया था। तो यहाँ से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि, कि इसकी मांग जो है किस प्रकार की है और इसमें किस प्रकार के जो गुण हैं आपके होते हैं या गुणवत्ता युक्त इस प्रकार के जो मुर्गे हैं आपके होते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं कि मध्य प्रदेश के निम्नलिखित जिलों में से कौन मिर्च का सबसे बड़ा उत्पादक है। चार ऑप्शन है भोपाल, ग्वालियर, खरगोन या विदिशा। तो इसका आपका जो राइट आंसर बनता है बनता है मध्य प्रदेश का खरगोन जिला मिर्च का सबसे बड़ा उत्पादक है। मध्य प्रदेश का खरगोन जिला मध्य प्रदेश का प्रदेश का सबसे बड़ा मिर्ची उत्पादक जिला है। जिले के बड़वा ब्लॉक के अंतर्गत आने वाले ग्राम बेड़िया मिर्च मंडी के लिए प्रसिद्ध है। बेड़िया में आंध्र प्रदेश के गुंटूर के बाद देश की दूसरी सबसे बड़ी मिर्च मंडी है। देखिए देश की दूसरी सबसे बड़ी मिर्च मंडी हमारे मध्य प्रदेश के खरगोन जिले का जो बेड़िया है ग्राम है वहाँ पर स्थित है। तो यहाँ से भी क्वेश्चन आ सकता है, कुछ नहीं पूछेगा इस प्रकार का क्वेश्चन भी आपसे नहीं पूछेगा कि मध्य प्रदेश के निम्नलिखित जिलों में से कौन सा मिर्च का सबसे बड़ा उत्पादक है। वह क्वेश्चन इस प्रकार से पूछेगा, वह क्वेश्चन इस प्रकार से पूछेगा कि देश की दूसरी सबसे बड़ी मिर्च मंडी निम्नलिखित में से किस जिले में स्थित है। ऑप्शन यही क्या यही रहेंगे। तो इसका आपका जो राइट आंसर आपको बता के आना है वह आता वह आना है खरगोन जिले में। और पहली आपकी सबसे बड़ी मिर्च मंडी आपकी कहाँ पर स्थित है? तो गुंटूर आंध्र प्रदेश में स्थित है। और दूसरी मिर्च की सबसे बड़ी मंडी कहाँ पर स्थित है? तो ग्राम बेड़िया खरगोन में जो है यह आपके स्थित है। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन।
अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि मध्य प्रदेश में किसान मित्र का प्राथमिक कार्य क्या है? चार ऑप्शन है, कृषि कृषि श्रमिक के रूप में कार्य करना, किसानों के खेती की सुरक्षा करना, शासकीय योजनाओं के बारे में जानकारी प्रसारित प्रसारित करना या किसानों के उत्पादों को जो है बाजार तक ले जाना। तो देखिए इसका आपका जो राइट आंसर यहाँ पर बनता है वो बनता है ऑप्शन सी, शासकीय योजनाओं के बारे में जानकारी प्रसारित करना किसान मित्र का जो है आपका प्राथमिक या प्राइमरी वर्क है। चलिए देख लेते हैं यहाँ पर इससे जुड़ी जानकारी। ग्रामीण स्तर पर कृषक और प्रसार तंत्र के बीच जीवत जीवंत संबंध स्थापित करने की दृष्टि से कृषक मित्र प्रशिक्षण कार्यक्रम संपूर्ण मध्य प्रदेश में आपका लागू किया गया है। किसान मित्र का प्राथमिक कार्य शासकीय योजनाओं के बारे में जानकारी जो है आपका प्रसार, प्रसारित करना है। तो ऑप्शन सी जो है यहाँ पर हमारा राइट आंसर बनता है। अगला क्वेश्चन है, फार्म टू फार्क मध्य प्रदेश की किस नीति का दृष्टिकोण है? चार ऑप्शन है, राज्य मत्स्य पालन नीति, राज्य आईटी नीति, राज्य जैविक खेती नीति या राज्य सोयाबीन कृषि नीति। तो इसका आपका जो राइट आंसर बनता है वह बनता है आपका ऑप्शन सी, राज्य जैविक नीति। फार्म टू फ्रॉक जो है मध्य प्रदेश की जो आपकी राज्य जैविक खेती नीति है इसका दृष्टिकोण है। चलिए देख लेते हैं इससे जुड़ी महत्वपूर्ण जानकारी। तो फार्म टू फार्क मध्य प्रदेश की राज्य जैविक नीति का दृष्टिकोण है। मध्य प्रदेश जैविक खेती को बढ़ावा देने वाला देश का अग्रणी राज्य है। प्रदेश में सर्वप्रथम 2001-2 में जैविक खेती का आंदोलन चलाकर प्रदेश विकासखंड के एक गांव में जैविक खेती प्रारंभ की गई थी और इन गांवों को जैविक गांव का आपका नाम दिया गया। प्रदेश ने वर्ष 2011 में अपनी जैविक कृषि नीति बनाई जिसका दृष्टिकोण farm to farm to fork है। तो इसका जो हमारा इसका जो दृष्टिकोण है, किस नीति का दृष्टिकोण है, यह हमारे लिए इम्पोर्टेंट बनता है। देखते हैं यहाँ पर हमारा अगला क्वेश्चन जो कि पंद्रहवें नंबर का है, मध्य प्रदेश में एग्री एक्सपोर्ट जोन कृषि निर्यात क्षेत्र का क्या उद्देश्य है? चार ऑप्शन है, कृषि मशीनरी का निर्यात करना, कृषि तकनीक का निर्यात करना, कृषि विशिष्ट उत्पादों के निर्यात में बढ़ोतरी करना या उत्पादक उत्पादों का प्रसंस्करण करने के लिए आयात करना और फिर निर्यात करना। तो इसका आपका जो राइट आंसर बनता है वो बनता है ऑप्शन डी सी जो है हमारा यहाँ पर राइट आंसर बनता है कि किसी विशिष्ट उत्पादन के निर्यात में बढ़ोतरी करना मध्य प्रदेश में एग्री एक्सपोर्ट जोन का जो है आपका मुख्य उद्देश्य है। देखिए यहाँ पर यह यह जो वर्ड है इसी से आपका क्लियर हो रहा है एक्सपोर्ट। एक्सपोर्ट यानी कि बाहर के और जो है सामान भेजना या सामान का निर्यात करना। तो निर्यात में बढ़ोतरी करना यह जो आपके कृषि निर्यात क्षेत्र होते हैं इसका प्रमुख उद्देश्य होता है। देखते हैं यहाँ पर हमारा अगला क्वेश्चन जो कि सोलहवें नंबर का है कि मध्य प्रदेश के मुख्य मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री खेत तीर्थ योजना का उद्देश्य क्या है? चार ऑप्शन है, किसानों को तीर्थ यात्रा पर भेजना, किसानों और उनके परिवारों को दक्षिण भारत के यात्रा पर भेजना, किसानों को आधुनिक कृषि केंद्रों पर विशेषज्ञों के पास भेजना या किसानों को अवसाद को जो है आपका अवसा अवकाश यात्रा पर भेजना। तो देखिए मुख्यमंत्री खेत तीर्थ योजना, इसका आपका जो सही जवाब है वह बनता है कि किसानों को आधुनिक कृषि केंद्रों पर विशेषज्ञों के जो पास है जो भेजना आपका राइट आंसर बनता है। एमपी मुख्यमंत्री खेत तीर्थ स्कीम योजना 2018 में जो है मध्य प्रदेश में शुरू की गई थी। इस योजना के अंतर्गत राज्य के अंदर किसानों को भ्रमण कराया जाएगा, जिसमें किसानों को नई तकनीकी की भी जो है आपकी जानकारी यहाँ पर दी जाएगी। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि मध्य प्रदेश के किस भाग में कृषि किस भाग में मुख्य रूप से चावल की खेती आपकी की जाती है। तो जो मध्य प्रदेश का दक्षिण वाला इलाका है, जहाँ पर कि आपकी जो है वर्षा सर्वाधिक होती है, लाल का पीली मिट्टी जो है जो कि आपके चावल के लिए ज़्यादा उपयोगी है वह पाई जाती है, तो उसी क्षेत्र में चावल की जो है आपकी सर्वाधिक कृषि या खेती की जाती है। तो ऑप्शन जो सत्तरवें नंबर का क्वेश्चन है, इसका ऑप्शन भी हमारा राइट आंसर बनता है। मध्य प्रदेश में मध्य प्रदेश में सिंचाई मुख्य रूप से नहर, कुओं और टैंकों के माध्यम से की जाती है। सबसे महत्वपूर्ण फसल गेहूं, ज्वार, मक्का, चावल और दालें जो है मटर और दालें है। और चावल पूर्व में मुख्य रूप से उगाया जाता था जहाँ अधिक वर्षा होती थी, जबकि मध्य और पश्चिमी मध्य प्रदेश में गेहूं और ज्वार जो है आपका अधिक महत्वपूर्ण होते हैं। चलिए देखते हैं यहाँ पर अगला क्वेश्चन जो कि हमारा अठारहवें नंबर का है, वह है मध्य प्रदेश राज्य सरकार ने फलदार फसलों की रोपाई में सहयोग के लिए किसके साथ समझौता किया है। चार ऑप्शन है, केंद्रीय कृषि मंत्रालय, भारतीय कृषि शोध संस्थान, भारतीय कृषि विकास संस्थान, कृषि उत्पाद विपणन समिति। तो इसका आपका जो राइट आंसर बनता है वो बनता है ऑप्शन डी, यहाँ पर राइट आंसर बनता है कृषि उत्पाद विपणन समिति के साथ जो है मध्य प्रदेश राज्य सरकार ने फलदार फसलों की रोपाई के सहयोग के लिए जो है समझौता किया है। देख लेते हैं इस समझौते से जुड़ी जानकारी। तो मध्य प्रदेश न केवल कृषि उत्पादन में अग्रणी राज्य है, बल्कि यह फल उत्पादन में भी खुद के लिए जगह बना रहा है। फल उत्पादन के संदर्भ में मध्य प्रदेश देश भर में सातवें स्थान पर है तथा अमरूद उत्पादन में देश के शीर्ष स्थान पर जो है आपका रहता है। साथ ही कृषि के मामले की बात करें तो मध्य प्रदेश को जो है आपका लगातार जो है छह बार कृषि क्रमण अवार्ड मिल चुका है और छठवां अवार्ड जो है आपका कर्नाटक में जनवरी 2020 में देश के प्रधानमंत्री के द्वारा जो है आपका प्रदान किया गया है। तो यहाँ से भी क्वेश्चन हमारे लिए बनेगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि मध्य प्रदेश में स्थापित सेंट्रल सीमेन स्टेशन का उद्देश्य क्या है। चार ऑप्शन है कि उच्च गुणवत्ता वाली मछलियों का प्रजनन करना, कृषि में शोध करना, मवेशियों का विपणन करना या उच्च गुणवत्ता वाले मवेशियों का प्रजनन करना। तो इसका राइट आंसर बनता है ऑप्शन डी, उच्च गुणवत्ता वाले मवेशियों का प्रजनन करना मध्य प्रदेश में स्थापित सेंट्रल सीमन स्टेशन का जो है आपका मुख्य उद्देश्य है। तो देखिए इससे जुड़ी जानकारी उन्नीस सौ चौसठ पैंसठ में स्थापित केंद्रीय सीमन स्टेशन भोपाल में स्थित एमपी राज्य पशुधन और कुक्कुट विकास निगम की एक इकाई है। यह आईएसओ 9002 2008 प्रमाणित स्टेशन है और वर्ष 2016-17 में पशु डेयरिंग और मत्स्य पालन विभाग भारत सरकार के केंद्रीय मॉनिटरिंग यूनिट द्वारा ग्रेड ए के रूप में जो है इसको मान्यता प्राप्त की गई है। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि मृदा स्वास्थ्य पत्रक मध्य प्रदेश के किसान कल्याण तथा कृषि विकास विभाग की एक योजना है जो किससे संबंधित है। चार ऑप्शन है, उच्च गुणवत्ता वाले बीज है, मृदा मृदा परीक्षण, जैविक खाद या किसानों के स्वास्थ्य से। तो इसका आपका जो राइट आंसर बनता है बनता है ऑप्शन बी। यहाँ पर राइट आंसर बनता है मृदा परीक्षण से जो है यह योजना आपकी कौन सी मृदा स्वास्थ्य पत्रक जो योजना है यह आपके मृदा परीक्षण से संबंधित है। देख लीजिए इससे जुड़ी जानकारी। तो मध्य प्रदेश किसान कल्याण और कृषि विभाग द्वारा शुरू की गई मिट्टी परीक्षण योजना मृदा परीक्षण योजना में किसानों का सस्ती दर में मिट्टी परीक्षण प्रदान करके मिट्टी स्वास्थ्य पत्रक जो है आपका प्रदान किया जाता है। यह योजना बहुत सस्ती दर पर मृदा परीक्षण और मिट्टी का स्वास्थ्य कार्ड जो है आपका प्रदान करती है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि मध्य प्रदेश में स्थापित किसान फील्ड स्कूल का क्या उद्देश्य है। चार ऑप्शन है, किसानों के बच्चों को पढ़ाना, कृषि की उन्नत तकनीक के बारे में जानकारी देना, ग्रामीण आबादी को आय सृजन के बारे में जानकारी देना या किसानों को प्रौढ़ शिक्षा देना। तो किसान फील्ड स्कूल जो मध्य प्रदेश में आपके स्थापित किए गए हैं, इनका जो आपका उद्देश्य यहाँ पर बनता है वह बनता है कृषि की उन्नत तकनीकों के बारे में जानकारी देना। इस योजना का जो है आपका प्रमुख उद्देश्य है। देख लेते हैं इससे जुड़ी जानकारी। तो यह एक प्रक्षेत्र स्कूल है जहाँ किसान अपने खेतों में खुद परीक्षण करते हैं, उसे समझते हैं और उसे सीखते हैं। इसका इसका जो उद्गम है एक इंडोनेशिया इंडोनेशियन वाक्य से हुआ है जिसका अर्थ है प्रक्षेत्र विद्यालय। इसकी शुरुआत जो है आपके 1989 में बैंकॉक में हुई थी। सीखने के लिए मुख्यतः प्रशिक्षण विधि का जो है आपका उपयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं कि मध्य प्रदेश में राज्य कृषक आयोग की प्राथमिक भूमिका क्या है। चार ऑप्शन है, कृषि सामग्री प्रदान करना, कृषि शोध करना, कृषि प्रौद्योगिकियों का विकास करना या किसानों की समस्या और और चुनौतियों का अध्ययन करना। तो ऑप्शन डी जो है हमारा यहाँ पर राइट आंसर बनता है कि किसानों की जो समस्या है उनको सुनना और उनका निराकरण करना, यह जो मध्य प्रदेश का कृषि आयोग है या मध्य प्रदेश राज्य कृषक आयोग है इसके प्राथमिक भूमिका है या इसका प्रमुख उद्देश्य है। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, मध्य प्रदेश में स्थापित किए गए किसान कॉल सेंटर का कार्य क्या होता है? किसानों को सूचना प्रदान करना, किसानों के उत्पादों की बिक्री करना, खेती के लिए जरूरी सामग्री की आपूर्ति करना या फोन पर प्रत्येक किसान की अच्छी तरह से पूछताछ करना। तो इसका आपका जो राइट आंसर बनता है बनता है ऑप्शन है किसानों को सूचना प्रदान करना। मध्य प्रदेश में स्थापित किसान कॉल सेंटर का जो है आपका प्रमुख उद्देश्य है या इसी उद्देश्य से इसको स्थापित किया गया। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि मध्य प्रदेश मध्य प्रदेश में फुफरी बादशाह एवं फुफरी चंद्रमुखी निम्नलिखित में से किस फसल की प्रजातियां है? चार ऑप्शन है आलू, सोयाबीन, गेहूं या टमाटर। तो इसका आपका जो राइट आंसर बनता है वह बनता है आपका आलू की जो है ये आपकी प्रजातियां है। तो ऑप्शन ए जो है हमारा यहाँ पर राइट आंसर बनता है। केंद्रीय आलू अनुसंधान संस्थान द्वारा आलू की विकसित प्रजातियां फुफरी सूर्या, फुफरी चंद्रमुखी, कुफरी अशोका यह जो है आपकी आलू की कुछ प्रमुख प्रजातियां हैं। इसके अलावा कुफरी चंद्रमुखी ए सत्ताईस जीरो आठ, कुफरी बहार, कुफरी बादशाह, कुफरी सिंदूरी की बुआई जो है अच्छी पैदावार देती है। एंटीऑक्सीडेंट की मात्रा अधिक होने के कारण स्वास्थ्य के लिहाज से भी यह जो प्रजातियां है आपकी बेहतर मानी जा रही है। अगला क्वेश्चन, मध्य प्रदेश शासन की सूरज धारा योजना किससे संबंधित है? चार ऑप्शन है, सिंचाई से, खेत के विकास से, उच्च गुणवत्ता वाले बीज से या विपणन से। तो इसका आपका जो राइट आंसर बनता है वह बनता है मध्य प्रदेश की जो सूरज धारा योजना है इसका संबंध आपका सिंचाई से है। ऑप्शन ए जो है हम सॉरी ऑप्शन सी जो है हमारा यहाँ पर राइट आंसर बनता है, उच्च गुणवत्ता वाला बीज से सूरज धारा योजना जो है आपके संबंध संबंधित है। सूरज धारा योजना भी संपूर्ण मध्य प्रदेश में प्रचलित है। इसका उद्देश्य अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति के लघु एवं सीमांत कृषकों को अलाभकारी फसलों किस्मों के स्थान पर लाभकारी दलहनी तिलहनी फसलों के उन्नत एवं विपुल उत्पादन देने वाली किस्मों के बीच उपलब्ध कराना इसका प्रमुख उद्देश्य है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कि मध्य प्रदेश का सबसे अच्छा गुणवत्ता वाला गेहूं कौन सा है? चार ऑप्शन है, वीट, अन्नपूर्णा, शरबती या ड्यूरम। तो इसका आपका जो राइट आंसर बनता है वो बनता है शरबती जो गेहूं है मध्य प्रदेश का, यह जो है यह इसकी जो पहचान है आपके देश भर में बन गई है। मध्य प्रदेश के दर्जन भर जिलों में होने वाला शरबती गेहूं अब मध्य प्रदेश की पहचान बन गया है। इसे जीआई टैग सर्टिफिकेशन की जो, जो प्रक्रिया है वह भी आपकी पूर्ण हो चुकी है। इसके बाद अब दुनिया भर में शरबती गेहूं की पहचान मध्य प्रदेश के गेहूं के रूप में होगी। इसे गे-, यह गेहूं संपूर्ण देश में अपनी विशिष्ट चमक, वजन और स्वाद के लिए आपका प्रसिद्ध है। तो इसी के साथ हमारा जो यह पार्ट थ्री था और यह जो हमारा टॉपिक था वह कंप्लीट होता है। तो देखिए हमने जो मध्य प्रदेश में कृषि और पशुपालन से संबंधित जो हमारा टॉपिक था इसको हमने पार्ट तीन में जो है कंप्लीट कर लिया है। तो यह जो हमारा आज का वीडियो था पार्ट थ्री था। इसके पहले के पार्ट वन और पार्ट टू अगर आपने नहीं देखे हो तो उन्हें भी ज़रूर आप देख लीजिएगा, ताकि यह जो आपका टॉपिक है अच्छे से कवर हो जाए और आप जो आने वाली आपकी एग्ज़ाम है उसके लिए अच्छे से प्रिपेयर हो जाए और एग्ज़ाम में आप अच्छे से स्कोर कर सके। तो आपकी सफलता ही जो है हमारा प्रमुख उद्देश्य है। आपको आपकी मंजिल की तरफ पहुंचाने के लिए जो है हमारे द्वारा इस प्रकार के जो प्रयत्न है, जो प्रयास है, वह जो है हमारे द्वारा किए जा रहे हैं ताकि आपको आपकी मंजिल मिल सके, आपको आपकी सफलता मिल सके। तो साथियों आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं एक अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।